Hello everyone, welcome to Magnet Brains, myself Prateek Karn और मैं स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel magnet brains पर, जहां पर आपको मिलता है क्वालिटी कंटेंट, क्वालिटी education, वो भी बिल्कुल free of cost. Class 12th का बहुत शानदार chapter ray optics and optical instrument. भाई साहब जबरदस्त यहां पे टॉपिक है हमारे पास compound microscope. क्या है? Compound microscope. इससे पहले, ठीक पहले हमने क्या खत्म करा था? सिंपल microscope, और अब आ गए हैं compound microscope के ऊपर। तो बिल्कुल भी समय ना गंवाते हुए जल्दी से जल्दी इसको स्टार्ट करते हैं। आ जाओ भाई लोग, देख लो क्या लिखा हुआ है। पहले देख लो कि आज का इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन और कंस्ट्रक्शन साथ में बता दिया गया है। तो एग्जैक्टली करेगा क्या काम, इसका बिल्कुल सेम होगा। कोई सा भी microscope हो भाई साहब, जमाने भर में कोई सा भी microscope हो, उसका काम क्या होगा कि किसी छोटे से ऑब्जेक्ट की इमेज को मैग्नीफाई करके दिखा देना, बड़ा करके दिखा देना, ठीक है। ये इसका बेसिक काम होता है किसी भी microscope का। अब क्या लिखा हुआ है, a compound microscope is an optical instrument. बहुत नई बात तो नहीं है, है तो ये optical instruments ही ना, ठीक है। Use for observing highly magnified images, use for observing highly magnified images, किसकी magnified images? Of tiny objects, ठीक है। It's as simple as that. ये वाली बात समझ में आपको आ गई होगी, ठीक है। अब कंस्ट्रक्शन देख लो क्या होगा इसके अंदर, मैं बना करके भी दिखाऊंगा आप लोगों को, लेकिन जो यहां पे लिखा हुआ जरा वो पढ़ लेते हैं। A compound microscope consist of two converging lenses. Converging lenses बोले तो, कन्वर्जिंग लेंसेज बोले तो कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। तो इसके अंदर होते होने वाले हैं दो कॉन्वेक्स लेंसेज या लेंस का सिस्टम। अगर दो कॉन्वेक्स लेंस आ गए तो it can be appropriately called as a lens system, ठीक है। An objective lens of very small focal length. जो दो लेंसेज आप यूज कर रहे हैं ना, उसमें से एक का नाम होगा ऑब्जेक्टिव लेंस, जो कि ऑब्जेक्ट के पास होगा, उसका फोकल लेंथ बहुत ही छोटा होता है, एंड शॉर्ट अपर्चर भी होता है, उसका फोकल लेंथ भी छोटा है, अपर्चर भी छोटा है। और एक होगा आईपीस, या आईपीस जो होगा ना वो आंखों के पास का लेंस होगा, आंखों का लेंस नहीं होगा, आंखों का लेंस नहीं होगा। compound microscope में दो तरह के दो आते हैं लेंसेज, ठीक है। एक लेंस होगा ऑब्जेक्ट के पास, तो इसलिए उसका नाम क्या ऑब्जेक्टिव लेंस, और एक लेंस के पास हम आंखें रखेंगे और फिर हम देखते हैं ऑब्जेक्ट को, ठीक है। तो ये जो लेंस रखा होगा ना, इसका नाम रख दिया आईपीस, ठीक है। उसके बाद ऑफ मॉडरेट, इसका फोकल लेंथ ना ही बहुत ज्यादा है ना ही बहुत कम है, ठीक है, बट इसका अपर्चर लार्ज, ठीक है। अब जरा गौर करिएगा, the two lenses are held coaxially at the free ends of a tube, ठीक है। compound microscope ट्यूब होती है एक, ठीक है, जिसके अंदर दो लेंसेज होते हैं, एक लेंस यहां पर, एक लेंस यहां पर, ये कॉमन प्रिंसिपल एक्सिस को शेयर कर रहे होते हैं, ठीक है। अगर दोनों lenses common principal axis share कर रहे हैं तो इसका मतलब ये कोएक्सियल लेंसेज हैं, कॉमन एक्सिस कोएक्सियल लेंसेज हैं, ठीक है। अब ये वाला काम होने वाला है। और उसके बाद at a suitable fixed distance from each other, दो लेंसेज होते हैं at a suitable fixed distance from each other of the objective lens from the object can be adjusted by rack and pinion arrangement, ठीक है। इसके जो डिस्टेंसेस होते हैं ना, इसको अपन दरअसल वेरी कर सकते हैं with the help of rack and pinion arrangement, ठीक है। अब एग्जैक्टली इन चीजों का मतलब क्या है, कैसे डायग्राम यहाँ पे कैरी आउट होने वाला है, आपका मेन फोकस तो वहां पे होना चाहिए, ठीक है। लिखने के लिए ये सारे पॉइंट्स भी लिख लीजिए, ये आपको हेल्प करेंगे आपका आंसर प्रेजेंटेबल बनाने में, ठीक है। चलो भाई साहब हो गया, आगे बढ़े।
अब जरा देख लो भाई साहब, जिसकी सबको रिक्वायरमेंट होती है कि जब compound microscope आएगा सर तो हम कैसे बनाएंगे, रे डायग्राम सिखा दीजिए, ठीक है। तो रे डायग्राम यहां पे लिखा हुआ है, यहां पे बना हुआ है, but the thing is that कि जब तक डायग्राम आपके सामने ना बन जाए ना तब तक वो फील नहीं आता, ठीक है। तो मैं एक काम करूंगा, रे डायग्राम इसका तरीके से अभी बनाता हूं आपके सामने और फिर हम इसको आगे कैरी आउट करने वाले हैं, ठीक है। भाई अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या होने वाला है समझो। सिंपल, जब आपके पास सिंपल microscope था तो सिंपल microscope में सिर्फ एक ही लेंस आप यूज कर रहे थे, ठीक है। लेकिन अब जब compound microscope आ गया है, क्या आ गया है, compound microscope आ गया है, तो आप यहां पे दो लेंसेज यूज करने वाले हैं और दोनों ही कॉन्वेक्स लेंसेज हैं, दोनों ही कॉन्वेक्स लेंसेज हैं, एक का नाम ऑब्जेक्टिव, एक का नाम आई लेंस, ठीक है। अब ये दोनों मिल करके किसी छोटे से ऑब्जेक्ट की बहुत ही तगड़ी मैग्नीफाइड इमेज बनाने वाले हैं और जो फाइनल इमेज है वो यहां दिख रही है एज ए डबल डैश और बी डबल डैश के तौर पे, ठीक है। अब मैं करवा रहा हूं उसको बहुत तरीके से, ध्यान देते हुए चलना। ये जो डी लिखा हुआ है ना, इस डी का मतलब होता है least distance of distinct vision. अगर आप लोगों ने सिंपल microscope वाला लेक्चर नहीं देखा है तो मैं आपको क्लियर कर देता हूं कि what do we actually mean by the least distance of distinct vision, ठीक है। अगर जैसे मान लीजिए कोई चीज लिखी है पेपर के ऊपर, ठीक है, अगर for a normal human eye, ठीक है, हमको तो भाई साहब चश्मा लगा हुआ है पर बहुत शानदार है, but the thing is that कि अगर एक नॉर्मल ह्यूमन आई होती है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है कि अगर ऑब्जेक्ट यहाँ पे कुछ रखा हुआ है, ठीक है, अगर 25 सेंटीमीटर की दूरी तक ला के रख दोगे ना तो बहुत ही क्लियरेस्ट इमेज बनेगी, ठीक है। लेकिन अगर आपने 25 सेंटीमीटर से पास कर दिया हल्का सा तो इमेज स्टार्ट्स गेटिंग ब्लर्ड, ठीक है। तो सबसे क्लियर व्यू, सबसे शानदार, सबसे डिस्टिंक्टली क्लियर व्यू कब आ रहा है, 25 सेंटीमीटर पे। So that distance is called as the least distance of distinct vision, ठीक है। और नॉर्मल ह्यूमन आई के लिए क्या होता है, 25 centimetre for normal human eye. जो least distance of distinct vision है वो होता है 25 सेंटीमीटर, इसकी वैल्यू क्या होती है 25 सेंटीमीटर, ठीक है। It's as simple as that. अब जरा गौर करते हैं इसके कायदे से रे डायग्राम्स के ऊपर, ठीक है। जल्दी आ जाओ भाई, देखो एक लेंस ये रहेगा, ठीक है, इसको हम कहेंगे, इसको हम कहेंगे ऑब्जेक्टिव लेंस। क्या बोलेंगे इसको हम, ऑब्जेक्टिव लेंस, ठीक है। और उसके बाद ये शेयर कर रहा होगा एक कॉमन प्रिंसिपल एक्सिस। ये क्या शेयर कर रहा होगा, ये शेयर कर रहा होगा एक कॉमन प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। अब उसके बाद ये रहा अपने पास आई लेंस, ठीक है, ये अपने पास रहा ऑब्जेक्टिव लेंस। अब ऑब्जेक्टिव लेंस से एक बड़ा लेंस बनाया जाएगा, ठीक है, इससे बड़ा लेंस आप बनाएंगे यहाँ पे, तो इससे बड़ा लेंस है तो थोड़ा सा, जी हाँ, आया को समझ, ठीक है। तो ये जो आई लेंस है वो छोटा रहने वाला है, उसके बाद जो सॉरी ये जो ऑब्जेक्टिव लेंस है वो छोटा रहने वाला है और ये जो आई लेंस है वो बड़ा रहने वाला है, ठीक है। इसको याद कैसे करोगे, ऐसे कर लो याद कि जैसे मान लो तुम्हारी आंखें यहाँ पे होंगी, आप चेक करेंगे यहाँ से, ठीक है। तो अब आंखें आपकी यहाँ पर है, तो आंखों के पास अगर कोई चीज आती है तो वो बड़ी ही दिखाई देती है ना। तो वैसे याद करें ना कि हाँ भैया आई लेंस जो है वो बड़ा रहने वाला है, ऑब्जेक्टिव लेंस छोटा रहने वाला है। इसको याद करना इसलिए बहुत जरूरी है, इसमें गलती मत करना, because आगे मैं पढ़ाऊंगा टेलीस्कोप, ठीक है। टेलीस्कोप में क्या होता है, उल्टा हो जाता है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए ना कि भाई साहब सीधा कहां पे था, यहां था compound microscope में, ठीक है। दूर है ऑब्जेक्टिव लेंस, पास में है आई लेंस, आई लेंस होगा बड़ा, ऑब्जेक्टिव लेंस होगा छोटा, ठीक है। अब जरा गौर करिएगा बहुत ही अच्छे से, रे डायग्राम्स पे तो मैं आ रहा हूं, ठीक है, लेकिन होता क्या है कि जब हम फ्री हैंड गेम खेलेंगे ना तो आपको थोड़े बहुत टिप्स एंड ट्रिक्स आने चाहिए, ठीक है। जैसे कि आपको एक बेसिक फंडा मालूम होना चाहिए कि जब लाइट रेज जाती हैं parallel to the principal axis तो वो पास करती हैं फोकस से, कन्वर्ज तो होंगी। उसके बाद अगर ऑप्टिकल सेंटर पे ही स्ट्राइक कर दिया, कहां पे स्ट्राइक कर दिया, अगर ऑप्टिकल सेंटर पे ही स्ट्राइक कर दिया तो लाइट रेज जो है ना, अगर ऑप्टिकल सेंटर पे ही स्ट्राइक कर दिया तो लाइट रेज गोज अनडेविएटेड, ठीक है। तो पहला काम क्या होगा तुम्हारा, जरा ध्यान देना, अभी मैं दिखाऊंगा कहां पे रखा हुआ है ऑब्जेक्ट, ठीक है। लेकिन अगर कोई लाइट रेज पैरेलल आ रही होंगी तो फिर वो नीचे मतलब कन्वर्ज तो हो जाएगी, ठीक है। तो पहले टॉप से जरा बॉटम को जोड़ दो, ये आपने जोड़ दिया, का, क्या काम है इसका बता रहा हूं उसके बारे में, ठीक है। दूसरा क्या होता है, ये इसका रहा ऑप्टिकल सेंटर, इस वाले लेंस का ऑप्टिकल सेंटर, ठीक है। तो भाई साहब यहां पे एक पॉइंट ये मार्क कर लो, क्यों किया है ऐसा, क्या होने वाला है, अब सब बता रहा हूं, बस हल्का थाम बात, ठीक है भाई। ध्यान दो क्या होने वाला है। पहले तो ये जो लाइट रेज आ रही है ना, ये लाइट रेज कहां से आ सकती हैं, क्या हम सही जा रहे हैं अभी, ठीक है। ये हल्की सी लाइट रे झुक गई क्या, ये लाइट रे अगर इसको फॉलो किया जाए, जबरदस्त, ठीक है। तो ये लाइट रेस कहां से आ रही है, लाइट रेस यहां से आ रही है, ठीक है। तो एक काम करा जाए, इसको माना जाए ऑब्जेक्ट। अब ये चीज पूरी की पूरी तुम्हें क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो हमने क्या कर लिया, हमने इसको मान लिया है ऑब्जेक्ट ए बी, ठीक है। अब देख क्या होने वाला है, अगर कोई लाइट रेज ना जाती है parallel to the principal axis, light rays कहां जा रही है, parallel to the principal axis, तो वो ऐसे कन्वर्ज हो जाएंगी, यहां से पास हो जाएंगी। दूसरा क्या, अगर कोई लाइट रेज जा रही है ऐसे ऑप्टिकल सेंटर पे तो इट गोज अनडेविएटेड, ठीक है। तो ये लाइट रे ऐसे निकल गई अनडेविएटेड, ठीक है। अब जरा गौर करिएगा अच्छे से, यहां पर एक इमेज तो फॉर्म हो रही है, ठीक है। तो ये ए बी जब ये, अच्छा इस लेंस का नाम क्या था, ऑब्जेक्टिव लेंस, इसका नाम क्या था? ऑब्जेक्टिव लेंस, और इसका नाम था आईपीस, इसका नाम था आईपीस। <clears throat> अब जरा गौर करो क्या होता है, ये ए बी के करस्पॉन्डिंग जो यहां पर इमेज बन रही है ना, इसको हम नाम दे देते हैं ए डैश बी डैश। क्या नाम दे देते हैं इसको अपन? ए डैश बी डैश। चलो ऑब्वियसली रियल इमेज ही तो बन रही है, ठीक है। ये इमेज कैसी बन रही है? रियल। तो ए डैश नाम दे दिया और इसको नाम दे दिया हमने बी डैश। चलेगा आपको इतना? अब जरा गौर करेगा अच्छे से, बहुत ही इत्मीनान से, ठीक है। जरा गौर करो, ये तुम्हारे पास हो गया ऑब्जेक्ट, ठीक है, इमेज, ठीक है। अब पहले वाले optical instruments ने जो इमेज बनाई है वो दूसरे वाले के लिए काम करेगा एज एन ऑब्जेक्ट। ये बहुत ही बेसिक फंडा होता है भाई साहब कि जब पहला वाला optical instruments जो इमेज फॉर्म करता है वो दूसरे वाले के लिए काम करता है एज एन ऑब्जेक्ट, और फिर दूसरा वाला इसको ट्रीट करेगा एज एन ऑब्जेक्ट, और वो जो इमेज फॉर्म करेगा that is going to be the final final image, ठीक है। अब जरा गौर करिए अच्छे से, ये वाला जो पॉइंट है, हल्का डायग्राम में भाई साहब एक्स्ट्रापोलेशन करना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है। व्हाइट कलर की लाइट रेज आ रही है, चलो जाने दो, ठीक है। अब देख क्या होने वाला है, जब ये लाइट रे ऐसे गई, ऐसे गई, यहां नीचे स्ट्राइक करी, ये लाइट रेज ऐसे गई, यहां पे स्ट्राइक करी, ठीक है। अब क्या होगा पता है, ये से कन्वर्ज कर देगा। ये बेसिकली कॉन्वेक्स लेंस है जो कि लाइट रेज को कन्वर्ज कर देता है। जब ये लाइट रेज को कन्वर्ज कर देगा ना, तो लाइट रेज इवेंचुअली अब यहां मिलने वाली है, ठीक है। अब कैसे मिलेंगी जरा गौर करना अच्छे से, देखो ये लाइट रेज गई ऐसे, ठीक है। उसके बाद एक लाइट रे ऐसे आएगा, अभी दो मिनट ध्यान देना, अच्छे से इसको पूरा ही करना पड़ेगा। अब सुनो, ये रहा, ठीक है। अब जरा गौर करो हुआ क्या इसके साथ, ठीक है। ये अपने पास ऑब्जेक्ट था, लाइट रेज गई ऐसे, इसने इसे कन्वर्ज कर दिया तो टॉप से पूरा बॉटम हिट करा, उसके बाद ऑप्टिकल सेंटर पे स्ट्राइक करा तो गोज लाइक दिस, ठीक है। उसके बाद यहां कॉन्वेक्स लेंस था, इसने कन्वर्ज करा टुवर्ड्स द प्रिंसिपल एक्सिस, जब ऐसे वहां पे कन्वर्ज हुआ तो ये आपस में लाइट रेज जो थी ना वो डाइवर्जिंग नेचर की थी। तो जब यहां पे अगर कोई इंसान बैठ के देख रहा है लाइट रेज को आते हुए, तो इस ह्यूमन आई को ऐसा लग रहा है, इस ह्यूमन आई को ऐसा लग रहा है कि लाइट रेज कहां से आ रही है, लाइट रेज आ रही है इस पर्टिकुलर पॉइंट से। लाइट रेज कहां से आ रही है, लाइट रेज आ रही है इस वाले पर्टिकुलर पॉइंट से। और इसको हल्का सा यहां पे क्या हो गया, जी हां, तो यहां से आ रही है, ठीक है। तो अब ये बन जाएगी इसकी फाइनल इमेज, ये क्या बन जाएगी इसकी फाइनल इमेज। और ये दरअसल वर्चुअल लाइट रेज से बन रही है तो वर्चुअल इमेज बनेगी, तो इसको हम नाम दे देंगे ए डबल डैश और इसको हम नाम दे देंगे बी डबल डैश, ठीक है। आपको ये वाला पूरा फंडा समझ में आ गया। तो हुआ क्या, लाइट रेज आ गई पैरेलल और वो फिर ऐसे कन्वर्ज हो गई, तो टॉप से बॉटम को जोड़ दिया। उसके बाद लाइट रेज हिट कर रही है ऑप्टिकल सेंटर पे, गोज अनडेविएटेड लाइक दिस, ठीक है। अब उसके बाद यहां से डाइवर्जिंग हो गया, अब इसको हमने करा एक्स्ट्रापोलेट, तो लाइट रेज यहां पे कन्वर्ज हो गई, ठीक है। अब वो जो लाइट रेज यहां पे कन्वर्ज हुई है, यहां पर जो इमेज फॉर्म हो रही है वो दरअसल बकायदा ए डैश से पास होते हुए यहां जा रहा है, ठीक है। तो जरा गौर करो, इसको नाम दो सी वन, इसको नाम दो सी टू। चलेगा आपको इतना पक्का, डन, पूरा क्लियर है। तो ये आपके पास पूरा कोर्स ऑफ रेज होता है for a compound microscope. Eventually क्या हुआ कि ये था आपके पास ऑब्जेक्ट, ठीक है, और उसकी बहुत ही जबरदस्त ब्राइट इमेज, शार्प इमेज आपको यहां देखने को मिल रही है, final image A double dash B double dash, ठीक है। तो आपका काम पहले तो ये बनता है कि भाई साहब जल्दी से जल्दी इसको नोट कर लीजिए, फिर अपन इसमें आगे बढ़ने वाले हैं, जल्दी करिएगा। चले भाई साहब, बना लिया आप लोगों ने, देख लिया इस चीज को। अब जरा तुरंत से पहले काम करना शुरू करते हैं। कभी भी जब रे डायग्राम्स आते हैं तो सिर्फ रे डायग्राम अगर आते तो क्या ही प्यारी बात होती, लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता है, इसके साथ अटैच होता है एक बहुत तगड़ा डेरिवेशन, ठीक है। तो यहां पर भी वही काम होने वाला है। अब क्या होगा एग्जैक्टली तो अपन देखते हुए चलेंगे, इतना आंसर करेंगे। भाई जरा देखो, एक काम करो, बस हल्का सा इसको जरा सा ना एक्स्ट्रापोलेट करो, ठीक है। अब क्या करेंगे ना, ये अपने पास ए बी था ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब क्या करते हैं अपन एक पॉइंट लेते हैं, इसको नाम देते हैं ए वन, ठीक है। So now this will be the object. Now मतलब कंसिडर करो उसको, ठीक है, अभी के लिए, क्योंकि जो डिस्टेंस जहां पर इमेज बन रही है ना, ये जो दूरियां हैं, this is the least distance of distinct vision, this is the least distance of distinct vision, ठीक है। अब यहां से अगर आप इसको ट्रीट करेंगे एज एन ऑब्जेक्ट, तो ये जो भी एंगल, पिंक कलर से करूं क्या, तो ये जो भी एंगल एक्स्ट्रापोलेट करवा करके यहां पे बनाएगा, सबटेंड करेगा जो भी एंगल, ये ऑब्जेक्ट का एंगल है, could be called as alpha, ठीक है। और ये A double dash B double dash है, ये फाइनल इमेज है। ये जो एंगल यहां पे सबटेंड करेगी, यहां पे सेंटर पे, ठीक है, इसको हम बोलेंगे बीटा। क्या बोलेंगे इसको, बीटा, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट वाला एंगल क्या हो जाएगा, अल्फा, और इमेज वाला एंगल क्या हो जाएगा, beta. It's as simple as that, ठीक है। क्या आपको इतनी बात समझ में आ गई है? पक्का आ गई है? चलो ठीक है। अब जरा गौर करना, आपने पढ़ के रखा हुआ है कि what is exactly the meaning of magnifying power, ठीक है। जो हमने यहां बना के रखा हुआ था, ऑब्जेक्टिव छोटा है, आई लेंस बड़ा है, एग्जैक्टली वैसा ही डायग्राम यहां पर आपके सामने बन चुका है। अब हमने पढ़ा हुआ था कि मैग्नीफाइंग पावर जो होती है ना, ये तो होती है tan of angle by image upon tan of angle by the object. तो m क्या हो जाएगा, tan beta by tan alpha, ठीक है। अब काम क्या बनता है हमारा कि हम निकालें पहले tan beta, उसके बाद निकालेंगे tan alpha, और बस पुट करो फिर आगे बढ़ेंगे, बड़े आराम से इसमें काम, काम बनता है, ठीक है। तो भाई साहब जरा पहले आते हैं tan beta के ऊपर। कहां पे आने वाले हैं हम, tan beta. और आपको पता होना चाहिए, क्लियरली विजिबल है कि जो ये A one B double dash है, जो ये A one B double dash है वो दरअसल ए बी के बराबर है। क्या बोला मैंने? जो A one B double dash है, ये रहा A one B double dash, वो किसके बराबर है? वो दरअसल ए बी मतलब हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट के बराबर है, ठीक है। तो जब आप टैन बीटा निकालेंगे मतलब ट्रायंगल लेना पड़ेगा A double dash B double dash C two, ठीक है। तो नाउ ट्रायंगल ले लेंगे A double dash B double dash C two. जब आप यहां पे निकालेंगे टैन बीटा, जब आप यहां पे निकालेंगे टैन बीटा, तो टैन बीटा क्या हो जाएगा यहां से? परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक है। हमेशा टैन टैन ऑफ एंगल क्या होता है? Perpendicular upon base of that right angle triangle. तो triangle A double dash B double dash C two दिखाई दे रहा है, इसमें परपेंडिकुलर क्या है? बीटा वहां बन रहा है, परपेंडिकुलर कितना है? A double dash B double dash, तो लिख लो A double dash B double dash upon नीचे क्या आता है? बेस, और बेस क्या हो जाएगा? C two B double dash, base क्या हो जाएगा? C two B double dash, ठीक है। तो ये आ गया आपके पास टैन बीटा, ये क्या आ गया आपके पास? टैन बीटा। इसको नाम दे देते हैं फर्स्ट इक्वेशन का। और अब ऐसे ही निकालने वाले हैं हम टैन अल्फा। क्या निकालने वाले हैं? Tan alpha. तो अल्फा के लिए काम करो, triangle A one B double dash C two ले लो, ठीक है। तो ले लेते हैं, इसमें पेन चेंज करते हैं, ठीक है। तो नाउ अब लेंगे हम ट्राइंगल कौन सा? A one B double dash और C two, A one B double dash और सी टू। और जब हम यहां पे निकालेंगे टैन अल्फा, क्या निकालने वाले हैं? टैन अल्फा। तो टैन अल्फा क्या हो जाएगा? परपेंडिकुलर अपॉन बेस ऑब्वियसली। तो परपेंडिकुलर क्या है यहाँ पे? A one B double dash. Perpendicular क्या है यहाँ पे? A one B double dash upon base में क्या आ जाएगा? बेस में आ जाएगा C two B double dash, C two B double dash, ठीक है भाई साहब। ये वाली बात पूरी क्लियर है आप लोग को, ठीक है। तो टैन बीटा भी निकाल दिया, टैन अल्फा भी निकाल दिया। जो निकला है टैन अल्फा, इसको बोल दो इक्वेशन नंबर टू, इसको हम क्या बोल देंगे? Equation number two. अब निकालते हैं हम सिंपल सी चीजें, हमको निकालना है मैग्नीफाइंग पावर, ठीक है। ये क्या होता है? Tan beta by tan alpha. अब जरा इसी पर जान अटकाओ अपनी अच्छे से, ठीक है। तो नाउ एज वी नो, जैसे कि हमको बचपन से ही पता है कि मैग्नीफाइंग पावर जो होती है वो तो होती है tan beta upon tan alpha. Magnifying power क्या होती है? Tan beta by tan alpha, ठीक है। अब भाई साहब जरा गौर करेगा बहुत जबरदस्त चीज के ऊपर, ठीक है। टैन बीटा अभी निकाला हाल फिलहाल, क्या लिखा हुआ है? A double dash B double dash upon C two B double dash. तो A double dash B double dash upon C two B double dash. भाई साहब अब उसके बाद क्या करना है? डिवाइड करना है। अगर डिवाइड करना है मतलब पलट के मल्टीप्लाई कर दो, तो डिवाइड करना है टैन अल्फा से तो पलट के मल्टीप्लाई कर दो, तो C two B double dash, C two B double dash upon नीचे क्या आ जाएगा? A one B double dash. क्या आ जाएगा नीचे? A one B double dash, A one B double dash, ठीक है। अब यहां पे इसके बाद जो कहानी कैरी आउट होने वाली है वो दरअसल ऐसे होने वाली है। नाउ अब होगा ये कि मैग्नीफाइंग पावर जो है ना वो क्या हो जाएगा, जरा गौर करना अच्छे से, C two B double dash, C two B double dash, अब तो वो कर दिया, तो जिसको जाना है उसको जाना है, तो अब ये हमारे बीच नहीं रह पाए, C two B double dash और C two B double dash, ठीक है। उसके बाद इनके जाने के बाद जो बचा, इनके जाने के बाद जो बचा वो ये बचा, A double dash B double dash, भाई कितने डैश डैश है यहाँ पे यार, सही जा रहे हैं पक्का श्योर हो, ठीक है। अब ना एक बात तुमसे मैं कहना चाहता था, वो बात ये थी कि A one B double dash जो है ना, A one B double dash किसके बराबर है, ए बी के बराबर है, और ए बी तुम्हारे पास था ऑब्जेक्ट, चेक करो A B was the basic object, ठीक है। तो A one B double dash को हम क्या लिखने वाले हैं, ए बी लिखने वाले हैं। तो that is simple सी बात है कि मैग्नीफाइंग पावर हो जाएगा A double dash B double dash upon नीचे आ जाएगा A B, it's as simple as that, ठीक है। एक बात तुमको बताऊं, अगर आप ऐसे डायमेंशंस के हिसाब से अगर आप सोचें ना, तो पहले आया था हमारे पास ए बी फर्स्ट डायमेंशन पे, ठीक है, ए बी आया था, उसके बाद फिर क्या आ गया, ए डैश बी डैश आ गया, और उसके बाद फिर आ गया A double dash B double dash, ठीक है। तो क्या क्या हो गया, ए बी हो गया, उसके बाद डैश लग गया तो ए डैश बी डैश, फिर एक और डैश लग गया तो A double dash B double dash, ठीक है। अब यहाँ पे A double dash B double dash तो है, ए बी भी है, बट मिसिंग क्या है, गौर करो मिसिंग क्या है, यहाँ पर मिसिंग है ए डैश बी डैश, ठीक है। तो अगर मिसिंग यहाँ पर ए डैश बी डैश है तो एक काम किया जाए कि राइट हैंड साइड में मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देते हैं ए डैश बी डैश के साथ, ठीक है। जो चीज मिसिंग है ना उससे मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दो, ठीक है। अब जरा गौर करना, इस ये करने से फायदा क्या होता है, तो जरा गौर करो, मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कहां पे, राइट हैंड साइड में, तो मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कहां पे, राइट हैंड साइड में। किससे करा मल्टीप्लाई डिवाइड, तो मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया है ए डैश बी डैश से। किससे करा है सर, ए डैश और बी डैश से कर दिया, ठीक है। जब ऐसा हम करेंगे ना तो उसके बाद क्या बचेगा भाई, जरा गौर करो, that is अब जो मैग्नीफाइंग पावर है वो आ जाएगी हमारे पास, देखो अच्छे से देखना, A double dash B double dash upon नीचे क्या था, ए बी था पहले से मौजूद। अब इसको हमने मल्टीप्लाई कर दिया है किससे, ए डैश बी डैश से, ऊपर लिखा हुआ है, और इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए मैंने डिवाइड भी कर दिया, ठीक है। अब इसके बाद क्या करेंगे, कैसे हम काट देंगे, अरे नहीं भाई, अगर काटना ही होता तो मैं क्यों मल्टीप्लाई करता और डिवाइड करता। इसको जरा अपन ह-, हल्का सा ना अरेंज करके लिखते हैं, ठीक है। ये जो चीज यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है, पहला काम तो आपका ये बनता है भाई साहब, बहुत चीज लिख दी है, ठीक है। पहले आप इसका स्क्रीनशॉट लो, जल्दी करो, 3 2 1 रेडी गो डन, ठीक है। स्क्रीनशॉट तो ले लिया होगा आप लोगों ने इस चीज का। चलें भाई, अब उसके बाद मैं क्या करने वाला हूं ना, ये जो आखिरी में लिखा हुआ है ना, इसको जरा सा अरेंज करके लिखने वाला हूं, ठीक है। Now arrange करके जब लिखूंगा तो एम आ जाएगा, देखना, A double dash B double dash, ठीक है। उसके बाद तुमको पता है यहाँ पे जो लिखा हुआ है ना, ये नीचे ए डैश बी डैश, उसको मैं सरका रहा हूं इस तरफ, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे लिख दूंगा मैं ए डैश बी डैश, और उसके बाद ऊपर क्या बचेगा फिर, ऊपर तो वहां मल्टीप्लाई मैंने किया ही था ए डैश बी डैश का, और नीचे बच जाएगा ए बी, नीचे क्या बच जाएगा ए बी, अगर याद नहीं आ रहा है तो नीचे क्या बच रहा था ए बी, ठीक है। इतनी बात पूरी क्लियर हो गई आप लोग को, पक्का पक्का क्लियर हो गई है, ठीक है। अब जरा गौर करना है इस पर अच्छे से, ये जो चीज आ रही है आपके पास, ठीक है, अब इसका तुम कैसे सेंस आउट करोगे, ठीक है। एक बात सुनो, मैग्नीफाइंग पावर या मैग्नीफिकेशन की अगर बात की जाए तो उसका एक बेसिक फॉर्मूला होता है height of image upon height of object. क्या फॉर्मूला होता है? Height of image upon height of the object, ठीक है। अगर ना मैं आपको डायग्राम पे लेकर के जाता हूं, इस वाले डायग्राम पे, ठीक है, तो ये अपने पास आई लेंस, ये अपने पास ऑब्जेक्टिव लेंस है, ठीक है। इसका जो भी मैग्नीफिकेशन होगा मैं इसको एम नॉट बोल दूंगा, इसका मतलब मैग्नीफिकेशन ऑफ द ऑब्जेक्टिव, ठीक है। और इसका जो भी मैग्नीफिकेशन होगा इसको मैं एम ई बोल दूंगा, इसका मतलब मैग्नीफिकेशन ऑफ द आईपीस, ठीक है। अब जरा गौर करना, ऑब्जेक्टिव ने जो इमेज बनाई वो क्या थी, ए डैश बी डैश, ठीक है। ऑब्जेक्टिव ने जो इमेज बनाई वो क्या थी, ए डैश बी डैश, ठीक है। अब इमेज हो गया ए डैश बी डैश और ऑब्जेक्टिव का जो ऑब्जेक्ट था वो क्या था, ए बी के बराबर था। इसका मतलब मैग्नीफाइंग पावर या मैग्नीफिकेशन फॉर ऑब्जेक्टिव क्या हो जाएगा, height of image upon height of object, मतलब A dash B dash upon क्या हो जाएगा, A B. It's as simple as that. क्या आपको ये बात चमक रही है? क्या बोला मैंने कि अगर आपको ऑब्जेक्टिव का, अगर आपको ऑब्जेक्टिव का मैग्नीफाइंग पावर निकालना है तो हाइट ऑफ द इमेज मतलब A dash B dash upon height of the object मतलब ए बी, बस इतना करो। अब जब तुम इतना करोगे तो कहानी तुम्हारे लिए कैसे कैरी आउट होगी, तो मैं आपके लिए एक बार यहां पे लिख देता हूं। नाउ एम ओ का मतलब क्या होगा, एम ओ का मतलब होगा magnification of the objective, magnification of the objective lens, ठीक है। तो अब ये क्या होने वाला है पता है भाई, height of image upon height of object होता है। तो ऑब्जेक्टिव के लिए जो इमेज थी ना वो थी ए डैश बी डैश और ऑब्जेक्टिव का जो ऑब्जेक्ट था वो था ए बी, तो ये आ जाएगा आपके पास एम ओ। इसका मतलब मैग्नीफिकेशन ऑफ द ऑब्जेक्टिव क्या हो जाएगा, A dash B dash upon क्या हो जाएगा, ए बी, ठीक है। यहां चाहो तो वापस गौर कर लो, A dash B dash upon A B तो होगा ऑब्जेक्टिव। उसके बाद जब आईपीस की आप बात करेंगे ना तो होता क्या है बेटा, दिमाग में फंडा डन करो। पहले वाले optical instruments ने जो इमेज बना दी वो दूसरे वाले के लिए काम करेगा एज एन ऑब्जेक्ट। इसका मतलब क्या है कि ए डैश बी डैश जो है ना, ए डैश बी डैश को आईपीस मानेगा अपना ऑब्जेक्ट, क्या मानेगा, अपना ऑब्जेक्ट, ठीक है। फिर eyepiece A dash B dash को ऑब्जेक्ट मानते हुए जो इमेज फॉर्म कर रहा है वो फॉर्म कर रहा है A double dash B double dash, पक्का। इसका मतलब आईपीस के लिए जो हाइट ऑफ द इमेज है वो है A double dash B dash, A double dash B double dash, और आईपीस के लिए जो ऑब्जेक्ट है वो है केवल ए डैश बी डैश, ठीक है। भाई साहब जबरदस्त रे डायग्राम है ये, ठीक है, दिमाग में अटकना चाहिए बहुत तरीके से, एकदम तरीके से, ठीक है। अब जरा गौर करते हैं इसी बात पे, ठीक है। अब अगर कलरफुल पेन एम ई लिखा है मैंने, ठीक है, इसका मतलब ये एम सबस्क्रिप्ट ई है, ठीक है, एम इंटू ई नहीं है, एम सबस्क्रिप्ट ई है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि this is the magnification, this is obviously the magnification of eyepiece, This is the magnification of eyepiece, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई आप लोग को, ठीक है। अब जरा गौर करेगा अच्छे से भाई साहब, मैग्निफिकेशन निकालना आईपीस का, तो height of image upon height of object. तो आईपीस का इमेज क्या था, अभी दिखाया था A double dash B double dash. Eyepiece के लिए इमेज क्या था, A double dash B double dash, और आईपीस का ऑब्जेक्ट क्या था, A dash B dash. Eyepiece का ऑब्जेक्ट क्या था, ए डैश बी डैश। अगर तुम्हें विश्वास नहीं हो रहा मेरी बातों पे तो चेक कर लो भाई साहब, इसके लिए इमेज क्या है, A double dash B double dash, और इसके लिए ऑब्जेक्ट क्या है, A dash and B dash, ठीक है। It's as simple as that, ठीक है। ये वाली बात पूरी समझ में आ गई होगी आप लोग को I guess, ठीक है। तो ये निकाला है अभी आईपीस का। ये दोनों चीजें जो है ना, ये बहुत जबरदस्त है, ठीक है। ये दोनों चीजें बहुत जबरदस्त हैं, क्यों? क्योंकि ये दोनों यहां पे यूज हो रहे हैं। कहां पे यूज हो रहे हैं सर? यहां पे, ठीक है। देयरफॉर वी कैन से, अब मैं इसको लिख रहा हूं, ठीक है, देयरफॉर वी कैन कंक्लूड लिख देता हूं, therefore we can conclude that, English देख रहा हूं, देयरफॉर वी कैन कंक्लूड that, भाई साहब यहां पे जो एम आ रहा है ना, क्या आ रहा है, एम, मतलब टोटल मैग्निफिकेशन जो आ रहा है वो क्या होने वाला है यार, ये A dash B dash, A double dash B double dash upon A dash B dash, A double dash B double dash upon A dash B dash, ये तो एम ई के बराबर है। एम ई का मतलब क्या होता है, magnification of the eyepiece into ये जो A dash B dash upon A B है, तो A dash B dash upon A B तो एम ओ के बराबर होता है, इसका मतलब होता है मैग्निफिकेशन ऑफ द ऑब्जेक्टिव। तो ये फॉर्मूला बन जाएगा m is equal to M E into M O, इसको बोलेंगे मीमो। क्या बोलेंगे इसको अपन, मीमो। याद रह जाएगा तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज मैंने बोल दिया है कि मीमो से याद रख लो, m is equal to M E into M O. M E का मतलब होता है मैग्निफिकेशन ऑफ द आईपीस और एम ओ का मतलब होता है मैग्निफिकेशन ऑफ द ऑब्जेक्टिव, ठीक है। अब एक बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि सिंपल microscope में हम निकाल चुके थे एक चीज, मैं इसको लिख देता हूं, from the formula obtained, from the formula obtained in simple microscope, for the, from the formula obtained in simple microscope we have, अच्छा मैंने किसी इक्वेशन को इक्वेशन 1 नाम दिया है क्या? इक्वेशन 1 था, ये 2 था, इसको पूरा सॉल्व आउट करने के बाद जो बना ना, इसको ये, ये वाला बना और इसको भी पूरा सॉल्व करके ये वाली इक्वेशन बनी, ठीक है। तो इसको अपन एक काम करते हैं, इसको नाम देते हैं इक्वेशन नंबर 3 का नाम, इसको देते हैं इक्वेशन नंबर 3 का नाम, ठीक है। अब क्या होगा, from the formula obtained in the simple microscope we have, अब हमको समझ में आता है कि एक चीज हम देख चुके थे कि वहां पे एक फॉर्मूला आया था 1 प्लस डी बाई एफ। क्या आया था formula, 1 plus D by F. याद करो भाई, जस्ट पिछला लेक्चर था वो, ठीक है। तो यहाँ पे वहां पे क्या आया था, one plus D by F, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करता हूं आईपीस के रिस्पेक्ट में, किसके रिस्पेक्ट में, आईपीस के रिस्पेक्ट में, तो फोकल लेंथ किसका हो जाएगा, आईपीस का हो जाएगा पक्का, और मैग्निफिकेशन भी किसका हो जाएगा, आईपीस का हो जाएगा। तो एक ही ये फंडा है जो कि मुझे लग रहा है कि मैं इसको यूज कर सकता हूं, ठीक है। तो पहली बात तो ये है भाई साहब, इसको इक्वेशन नंबर 4 नाम दे दिया मैंने, लेकिन पहले आप जरा नोट कर लो यार, ठीक है। यहाँ पे नोट करने को बहुत सारी चीजें आ चुकी हैं, पहले नोट करो। 3 2 1 रेडी गो डन, नोट कर लिया होगा आप लोगों ने इस चीज को। अब आता हूं वापस। अब उसके बाद ना जब वो नोट हो गया होगा उसके बाद जरा ये नोट कर लो, तो ये जो है डेरिवेशन का बेसिक फॉर्म करेगा। इसके बाद फिर हम इसे कैरी आउट करने वाले हैं, ठीक है। ये वाली चीज नोट कर ली, 3 2 1 रेडी गो डन, पक्का। चलो, और डायग्राम अति महत्वपूर्ण, ठीक है, डायग्राम, डायग्राम, ये डायग्राम था अति महत्वपूर्ण, देख लिया होगा आप लोगों ने। अब जरा इसमें अपन आगे बढ़ते हैं, तो जरा इसको नोट कर लो और एक बार इन दोनों फॉर्मूले पे जरा गौर फरमाना, because यहीं से काम आगे बढ़ने वाला है। जल्दी करते हैं, चलें, ठीक है। फिर इसको तो आपने देख लिया होगा। अब जरा एक और बात समझना बेटा, यहाँ पे आ गया है मैग्निफिकेशन ऑफ the eye lens, ठीक है। अब ना अगर मैं आपसे बात कर लेता हूं इसी टर्म्स में कि how will we go with magnification of the objective, एक फॉर्मूला आपको पता है वो होता है we by you. क्या होता है, we by you, ठीक है। जब आप निकालते हैं मैग्निफिकेशन किसी भी लेंस का, उसका एक बेसिक फॉर्मूला होता है we by you, ठीक है। अब अगर आप गौर करते हैं इसको ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए, ठीक है, जैसे मान लो ये हमारे पास एक ऑब्जेक्ट था, ठीक है। ऑब्जेक्ट जो होता है ना वो दरअसल रखा होता है ऑब्जेक्ट के फोकस के पीछे, और जो इमेज बन रही होती है ना वो इमेज बन रही होती है आईपीस के फोकस के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये जो अपने पास ऑब्जेक्ट रखा हुआ है इसकी जो भी दूरी है इसको मैं क्या बोलना चाहूंगा, इसको मैं बोल दूंगा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, इसको मैं बोल दूंगा object distance from the objective lens. क्या बोल दूंगा, object distance from the objective lens, ठीक है। तो we by you तो होता ही है, तो ये जो यू हो जाएगा ना वो क्या हो जाएगा, object distance from the objective lens, और उसके बाद इमेज जहां पे बनेगी image distance from the objective lens, ठीक है। ये वाली बात समझ में आ रही है आप लोगों को पक्का। अब जरा गौर करना अच्छे से, ठीक है। ये आ गया आपके पास एम ओ आ गया, क्या आ गया, एम ओ आ गया, ठीक है। अब अगर मैं एक बात समझूं, देखो ये फिफ्थ इक्वेशन बन गई है, ठीक है। कौन सी बन गई है, फिफ्थ इक्वेशन। थर्ड वाली क्या बन रही थी, मीमो बन रहा था, मीमो, ठीक है। अगर मैं सारी वैल्यूज को वहां भर दूंगा तो कहानी क्या बन जाएगी, नाउ समझो। अभी हमने क्या निकाला कि m आ गया था M E into M O, ठीक है। अभी एम ई निकाला हमने हाल फिलहाल तो one plus D by F E आया था। उसके बाद एम ओ जो हमने निकाला वो आ रहा था image upon object from the objective lens, from the objective lens, ठीक है। मैं इसका मॉडुलस लेके चल रहा हूं, मैं क्या लेके चल रहा हूं, उसका मॉडुलस लेके चल रहा हूं, ठीक है। अगर मैं मॉडुलस लेके चलूंगा तो ये वाली कहानी आएगी, ठीक है। ये वाली बात समझ में आ गई आप लोग को, ठीक है। अब जरा गौर करना, एक बात समझना अच्छे से। ये जो ऑब्जेक्ट था ना जो प्राइमरी ऑब्जेक्ट था, यहां गौर करो, ठीक है, ये जो प्राइमरी ऑब्जेक्ट था, अगर मैं इसको लेके ला दूंगा एकदम फोकस पे, कहां रख दूंगा, फोकस पे रख दूंगा, तो इसकी जो इमेज बनेगी ना, फाइनल इमेज, ये जो ए डैश बी डैश, वो बहुत ज्यादा करीब बन जाएगी सी टू के। कहां बन जाएगी, सी टू के बहुत करीब, ठीक है। अब ये जो पूरा जो लेंथ है इस पूरे ट्यूब का, वो एल के बराबर होगा। किसके बराबर होगा, लेंथ एल के बराबर होगा, लेंथ ऑफ द ट्यूब। तो मैं इसको लिख देता हूं यहां पे कि सी वन से सी टू जो है, जो सी वन से सी टू है ना, this is the length of the tube, this is the length of the tube, L लिख देंगे उसको अपन, क्या लिख देंगे, एल लिख देंगे, ठीक है। अब जरा गौर करना अच्छे से, अगर जो मेरा ऑब्जेक्ट है, अगर मैं उसको ऑब्जेक्टिव के फोकस पे रख दूंगा तो जो इमेज बन रही है ए डैश बी डैश, वो वहां सरक जाएगी, ठीक है। जब वहां सरक जाएगी तो उसकी दूरी सी वन से क्या हो जाएगी, लेंथ ऑफ द ट्यूब के बराबर। किसके बराबर, लेंथ ऑफ द ट्यूब के बराबर। आया समझ क्या, जरा दो मिनट यहां ध्यान दो, ठीक है। तो if object is placed close to F O, therefore अगर ऐसा होगा कि जो ऑब्जेक्ट है उसको बहुत ही पास में प्लेस कर दिया है एफ ओ, मतलब focal length of the objective के, देयरफॉर जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस होगा फ्रॉम द ऑब्जेक्टिव, उसकी जो वैल्यू होगी ना, उसकी जो वैल्यू होगी वो हो जाएगी एफ नॉट के बराबर, focal length of the objective के बराबर। किसके बराबर, focal length of the objective के बराबर। और उसी केस में जो इमेज बनेगी, ठीक है, वो बन रही है पूरी एकदम सी टू पे बन रही है, ठीक है। तो सी वन से सी टू की दूरी मतलब क्या हो जाएगा, लेंथ ऑफ द ट्यूब, ठीक है। अगर आपको ये दो फंडे समझ में आ गए हैं तो देयरफॉर आप सीधे कर सकते हैं इस वाली इक्वेशन को कैरी फॉरवर्ड कि m is equals to, भाई साहब ये we not किसके बराबर आ गया, एल के बराबर आ गया, अपॉन नीचे क्या है, you not है, ठीक है। You not की वैल्यू क्या है, एफ नॉट के बराबर, ठीक है। बट अगर मैं आपसे you not की वैल्यू ना पूछूं, पूरा पूछूं विद साइन कन्वेंशन, तो वो हो जाएगा माइनस का F naught, because focal length पीछे की तरफ आ रहा है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, माइनस का एफ नॉट, ये मैंने पुट करा इसको, उसके बाद बगल में क्या आ रहा है, one plus D by F E तो आ ही रहा है, ठीक है, one plus D by F E तो आ ही रहा है। तो ये आ जाएगा उस केस में जब object is placed very close to the focus, focus point of the objective lens, तो उस केस में जो इमेज होगी ना वो अल्टीमेटली कहां बन जाएगी, यहां गौर करो, इस केस में जो इमेज है ना, अगर इसको हम फोकस पे लाके रख देंगे ना तो जो इमेज बन रही है ए डैश बी डैश वो चले आएगी सी टू के बहुत ही पास, ठीक है। तो सी वन से लेकर के सी टू की जो दूरी है उसी को तो कहा जाता है length of the compound microscope tube, ठीक है। एल के एल से करेंगे उसको रिप्रेजेंट, ठीक है। तो उसके लिहाज से हमारे पास फॉर्मूला अभी जो आ रहा है वो कुछ इस तरह का फॉर्मूला आ रहा है। तो काम आपका बस ये बनता है कि जरा पहले आप इसको नोट करिए, फिर इसमें अपन आगे बढ़ने वाले हैं। चलिए फिर अब जरा एक बात पे और गौर फरमाइएगा, यहां तक की बात क्लियर हो गई थी आप लोग को, उसके बाद फिर अपन ने इसे कैरी आउट करा तो हम यहां तक पहुंच चुके थे, लेकिन इंपॉर्टेंट इक्वेशन तो ये वाली जहां दिल बन के रखा हुआ है, ठीक है। अब जरा गौर करना, लेंस फॉर्मूला आता है, कौन सा फॉर्मूला सर, लेंस फॉर्मूला, ठीक है। तो लेंस फॉर्मूला क्या होता है, now according to lens formula, जल्दी बोलो भाई साहब लेंस फॉर्मूला क्या होता है। लेंस फॉर्मूला होता है one by F is equal to one by V माइनस का वन बाई यू, ठीक है। तो अगर हम ऑब्जेक्टिव के रिस्पेक्ट में बात करें, विथ रिस्पेक्ट टू, अगर हम बात करते हैं with respect to objective lens, तो यहां पे कार्यक्रम किस तरह से आगे बढ़ने वाला है आप सब लोग को पता है कि one by F is equal to होता है one by V minus one by U, ठीक है। लेकिन अगर आप ऑब्जेक्टिव के रिस्पेक्ट में बात करेंगे तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो जाएगा ऑब्जेक्टिव का, इमेज डिस्टेंस हो जाएगा विद रिस्पेक्ट टू ऑब्जेक्टिव, और फोकल लेंथ भी हो जाएगा ऑब्जेक्टिव लेंस का। आपको यहां पे चाहिए था V naught upon U naught, क्या चाहिए था? V naught upon U naught, ठीक है। तो एक काम करा जाए, मल्टीप्लाई किया जाए वी नॉट से बोथ साइड्स, ठीक है। बोथ साइड्स तो मल्टीप्लाई कर सकता हूं ना वी नॉट से, इक्वेशन तो बैलेंस्ड ही है। तो जैसे मैंने मल्टीप्लाई करा वी नॉट से बोथ साइड्स, तो अब कहानी में मेरे पास समझना, मुझे चाहिए था V naught by U naught और वो मुझे मिलना शुरू हो रहा है, ठीक है। अब क्या करेंगे, देखो भाई साहब, V naught by F naught को बिल्कुल मत छेड़िएगा, one minus V naught by U naught, इसको वहां फेंक देना, तो V naught by U naught जो है ये हो जाएगा one minus V naught by F naught. अगर ये पूरी बात आपको क्लियर है तो अब यहां से जो हमारे लिए कहानी आगे बढ़ने वाली है वो ये बढ़ने वाली है, इसको देखना। यहां से m क्या हो जाएगा पता है? देखो भाई साहब, one plus D by F E था ही, उसको मैं मना कर ही नहीं रहा हूं, one plus D by F E को तो मैं टच कर ही नहीं रहा हूं, ठीक है। उसके बगल में क्या था, V naught by U naught, ठीक है। और V naught by U naught अभी मेरे लिए क्या आ रहा है, ये आ रहा है one minus V naught by, ये आ रहा है one minus V naught by F naught, ये आ गया है one minus V naught by F naught, ठीक है। तो ये आ गया है आपके पास मैग्नीफाइंग पावर फिलहाल, ठीक है। क्या आपको ये वाली बात समझ में आ गई है? तो जल्दी एक बार जरा, मतलब इसी के मल्टीपल वेरिएशंस होते हैं यार, और कुछ नहीं है, ठीक है। इसी इक्वेशंस के मल्टीपल वेरिएशंस आ जाते हैं, तो एक इक्वेशन आपको ऐसी भी देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो जल्दी जरा इसको नोट कर लीजिए, फिर अपन इसमें आगे बढ़ने वाले हैं, जल्दी चलें, ठीक है। फिर इसको देख लिया होगा आप लोगों ने। अब यहाँ पे आपका इतना लंबा डेरिवेशन यहाँ पे होता है समाप्त, ठीक है। अब कुछ एक स्पेशल केसेस होते हैं, उनकी मैं आपसे बातचीत करने वाला हूं, लेकिन मैं बस ये चाहता हूं, ये तो आपने नोट कर लिया होगा, मैं बस ये चाहता हूं कि जो पूरा का पूरा डायग्राम था ना, ये आपके दिमाग में सही से अटका होना चाहिए, ठीक है। जो ऑब्जेक्ट था ए बी, उसको ऑब्जेक्टिव के फोकस के बियॉन्ड रखा हुआ है, पहली बात तो ये। उसके बाद जो करस्पॉन्डिंग उसकी इमेज बन रही है ना, ए डैश बी डैश, वो आई लेंस के फोकस के विद इन बन रही है, दूसरी बात हो गई। उसके बाद क्या होता है, एक स्पेशल केस मैंने लिखवाया था आप लोगों को, करवाया था कि अगर मैंने ऑब्जेक्ट को ना फोकस पे रख दिया, किसके फोकस पे, ऑब्जेक्टिव के फोकस पे, ठीक है। तो अगर मैंने इस ऑब्जेक्ट को ऑब्जेक्टिव के फोकस पे रख दिया या फोकस के बहुत ही करीब रख दिया, तो जो corresponding image A dash B dash बन रही है ना, वो काफी चिपक के बनती है सी टू के साथ, ठीक है, काफी चिपक के बनती है सी टू के साथ। तो सी वन से सी टू की दूरी जो पूरी बनती है ना, उसे कहा जाता है length of the compound microscope tube, ठीक है। चलो बेटा ये वाली बात समझ में आ गई, वो दूसरा केस था। तो ये अब इसी पर बेस्ड है, डायग्राम अपना पूरा बन चुका था। अब इसी पर बेस्ड आने वाला है अपने पास कि what is the theory of propagation of rays in compound microscope. Exactly जो लाइट रेज निकल रही है ना वो बहुत ही ज्यादा एक तरह से कॉम्प्लेक्स ही नेचर है यार, इतना भयंकर डायग्राम बन रहा है, एक तरह से कॉम्प्लेक्स नेचर ही है, इसलिए मैं यहाँ पे ना आपके लिए एक बार डिस्कशन लेकर के आ गया हूं कि यार रे डायग्राम्स बनाने के बाद भी आपके पास कहीं लिखा हुआ होना चाहिए कि हमने कैसे कैसे डायग्राम को पूरा प्रोपोगेट करवाया है रेज के साथ, ठीक है। तो जरा गौर करिए क्या लिखा हुआ है पहले कि A B is a tiny object which is held perpendicular to the common principal axis. सही बात है, ए बी एक छोटा सा ऑब्जेक्ट था which is basically placed perpendicular to the common principal axis, ठीक है, which is placed perpendicular to the common principal axis. उसके बाद क्या था, in front of the objective lens beyond its principal focus F naught. Common principal axis F naught के बियॉन्ड प्लेस किया था टाइनी ऑब्जेक्ट को, ठीक है। उसके बाद a real inverted and enlarged image A dash B dash of this object is formed at by the objective lens, ठीक है। ए डैश बी डैश नामक इमेज तो आपको बनते हुए यहां पे दिखाई दे रही होगी, ठीक है। अब ए डैश बी डैश जो आपकी इमेज बनी है वो किसने बनाई थी, वो बनाई थी आपके वो ऑब्जेक्टिव लेंस ने, ठीक है। उसके बाद क्या है, now A dash B dash, मैंने पहले भी आ, सिखाया हुआ था कि पहला वाला optical instruments जो इमेज बनाता है ना, पहला वाला optical instruments जो इमेज बनाता है वो इमेज जो है वो दूसरे वाले optical instruments के लिए काम करती है एज एन ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब दूसरा वाला optical instruments इसको ट्रीट करेगा एज एन ऑब्जेक्ट और फिर जो उसकी इमेज वो बनाएगा that is going to be the final image. ये वाली बात समझ में आ रही है आपको पक्का। अब यहां पे क्या लिखा हुआ है, now A dash B dash, ये ए डैश बी डैश जो है ना ये दरअसल वो इमेज है जो ऑब्जेक्टिव लेंस ने बनाई थी, ठीक है। So now A dash B dash will act as an object for the eye lens obviously, whose position is so adjusted so that A dash B dash lies between optical centre C two of the eye and its principal focus F E. गौर करो, इसका पोजीशन ऐसे एडजस्ट किया जाता है उसको रैक एंड पिनियन के द्वारा कि ये जो ए डैश बी डैश है ना ये focal length of the eyepiece और सी टू के अंदर बीच में कहीं पे लाई करे, एग्जैक्ट बीच में नहीं बोल रहा हूं बट बीच में कहीं पे, ठीक है। चलो भैया ये वाली बात क्लियर है। अब जरा आगे बढ़ना। A virtual and magnified image A double dash B double dash is formed by the eye lens. This image is erect with respect to A dash but inverted with respect to AB. अब देखो क्या है, ये A dash B dash को आई लेंस मानेगा एज एन ऑब्जेक्ट और वो जो इमेज फॉर्म कर रहा है this is the final image A double dash B double dash. अब A double dash B double dash जो है ना वो ए बी के रिस्पेक्ट में तो इरेक्ट ही है, ए बी भी नीचे जा रहा है और A double dash sorry A dash B dash के रिस्पेक्ट में तो इरेक्ट ही है, because A dash B dash भी कैसे जा रहा है, नीचे जा रहा है, और A double dash B double dash भी कहां जा रहा है, नीचे ही जा रहा है, ठीक है। तो ये बोलेगा कि भाई तू तो मेरे जैसा ही जा रहा है, तो ये अपने आप को मानेगा सीधा, तो इसके लिए ये भी क्या हो जाएगा सीधा, जबकि हमको पता है कि प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर है तो वो इरेक्ट है, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे है तो वो इन्वर्टेड है, ठीक है।
बट हम उसको कहते हैं with respect to an object, ठीक है, क्योंकि हमारा अजम्पशन ये था कि हमारा जो ऑब्जेक्ट होगा वो हमेशा प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर प्लेस्ड होगा, तो हमने ऐसा मान लिया कि भैया हमारा ऑब्जेक्ट जो है वो प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर प्लेस्ड है, तो हर वो चीजें जो प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर जाएँगी उसको हम सीधा मानेंगे, दैट इज इरेक्ट मानेंगे, और हर वो चीजें जो प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे जाएँगी उसको हम उल्टा मानेंगे, दैट इज इन्वर्टेड मानेंगे। अब यहां पे क्या हुआ, ए डैश बी डैश अगर ये रेफरेंस है, ठीक है, अगर A dash B dash reference है तो रेफरेंस ही हमारा उल्टा है, ठीक है, तो अगर A dash B dash reference है तो इसके रिस्पेक्ट में A double dash B double dash में कोई खामी नहीं है, वो भी उसके लिए सीधा ही है, ठीक है। तो ए डैश बी डैश के रिस्पेक्ट में A double dash B double dash erect है, सीधा है, ठीक है। लेकिन ए बी के रिस्पेक्ट में अगर तुम चेक करोगे ना तो A double dash B double dash यहां पर उल्टा हो जाएगा, ठीक है। तो वही वहां पे लिखा गया था कि A double dash B double dash जो है this is erect when compare to with reference to या with respect to A dash B dash, but A double dash B double dash is inverted with respect to A B. पक्का श्योर हो, ठीक है। तो ये इसकी बेसिक सी कहानी थी यार। और उसके बाद फाइनल इमेज जो बन रही होती है ना वो बन रही होती है at the least distance of distinct vision, ठीक है। अगर आपको क्लियरेस्ट फॉर्म में इमेज चाहिए तो कहां बननी चाहिए image, at the least distance of distinct vision. Normal human eye के लिए कितना होता है, 25 सेंटीमीटर, मैं बता भी चुका था पहले भी, ठीक है। चलो इस बात को आप लोग समझ गए होंगे मेरे ख्याल से, पक्का समझ गए, ठीक है। वो उसका बेसिक बेसिक जो रे डायग्राम्स हमारे चल रहे थे ना कि पहले कौन आया, ए बी आया, उसकी इमेज किसने बनाई, ऑब्जेक्टिव लेंस ने बनाई, कहां बनाई, ए डैश बी डैश पे बनाई। उसके बाद ए डैश बी डैश कैसे काम करेगा, तो ए डैश बी डैश काम करेगा as an object for the eye lens, A dash B dash काम करेगा as an object for the eye lens. फिर eye lens A dash B dash को ऑब्जेक्ट मानते हुए जो इमेज बना रहा है वो बना रहा है A double dash B double dash पे, तो ये बन जाएगी इसकी final image. It's as simple as that. Object था छोटा, इमेज बन गई बड़ी, काम तुम्हारा खत्म हो गया, पर्पस तुम्हारा सर्व हो गया compound microscope का, ठीक है। छोटी ऑब्जेक्ट्स की इमेज को बड़ी करके दिखाना, ठीक है। चलो उसके बाद मैग्नीफाइंग की पावर क्या होता है, ये हम पहले भी देख चुके थे कि it is simply a ratio of tan of angle by the image to the tan of angle by the object. इस बात को भी लेके आप श्योर होंगे। अब उसके बाद भाई साहब यहां पे क्या लिखा हुआ है देखो, magnifying power of compound microscope when final image is at infinity, ठीक है। आपको पता है कि बेसिक फॉर्मूला क्या होता है, मीमो, ये आपको याद है ना, हम निकाल चुके थे पहले ही। ये होता है बेसिक फॉर्मूला compound microscope का, जो कि पहला सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला आया था। मैंने कहा भी था कि मीमो से याद कर लो उसको, ठीक है। ये तो मॉमी लिख दिया है लेकिन मीमो से याद कर लो, ठीक है, what ever you feel like. अब उसके बाद क्या है, as is known magnifying power of objective lens. Objective lens का जो मैग्नीफाइंग पावर था वो ऐसा क्यों लिखा है पता है, बिकॉज यार जनरल फॉर्मूला होता है, एक जनरल फॉर्मूला होता है फॉर मैग्निफिकेशन ऑफ लेंस, ठीक है। वो जनरल फॉर्मूला होता है इमेज का डिस्टेंस अपॉन ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस, ठीक है। अगर मैं बात करूंगा with respect to objective lens तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस तो मैं निकाल रहा हूं, बट किसके रिस्पेक्ट में निकाल रहा हूं, ऑब्जेक्टिव लेंस के रिस्पेक्ट में, ठीक है।
अगर मैं इमेज की बात करूंगा with respect to object objective lens, तो मैं इमेज डिस्टेंस तो निकाल रहा हूं, बट निकाल रहा हूं with respect to objective lens, ठीक है। तो अब ये सारा कार्यक्रम किसके रिस्पेक्ट में करा गया है, ऑब्जेक्टिव लेंस के रिस्पेक्ट में, तो मैग्निफिकेशन भी किसमें आ जाएगा, ऑब्जेक्टिव लेंस के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो एम नॉट या एम ओ बोल लो, ठीक है, ये क्या हो जाएगा वी नॉट अपॉन या V O upon U naught या यू ओ, ठीक है, ये वाली बात समझ में आ गई। तो इसलिए यहाँ पे आ जाएगा V naught upon U naught, ठीक है। अब उसके बाद जब इमेज, जब इमेज बन रही होती है इंफिनिटी पे, तो मैग्निफिकेशन जो आईपीस का होता है वो ये होता है, ठीक है, डी अपॉन एफ ई, क्या होता है, डी अपॉन एफ ई। तो उसके लिहाज से अगर हम यहाँ पे पुट कर दें उसको, तो M O into M E, उसके बाद फॉर्मूला आ जाएगा ये वाला, it's as simple as that, ठीक है। क्या आपको ये वाली पूरी बात समझ में आ गई? ये जनरल फॉर्मूला था, ठीक है। अब ये दिल वगैरह तो आप छापेंगे नहीं, तो आप एक काम करिए, बस जो यहाँ पे लिखा हुआ है तरीके से वही लिखना। मैंने समझाया कि ये V naught upon U naught कैसे आया, और जब इमेज बनती, ये जनरल फॉर्मूला से आया बेटा, ये आया जनरल फॉर्मूला से, ठीक है। और उसके बाद जब ये इमेज बनती है, जब इमेज बनती है इंफिनिटी पे, तो मैग्नीफाइंग पावर या मैग्निफिकेशन जो आई लेंस के लिए होता है वो डी अपॉन एफ ई हो जाता है। डी का मतलब जानते हैं क्या होता है, least distance of distinct vision, और एफ ई का मतलब हम जानते ही हैं, एफ ई का मतलब होता है focal length of the eyepiece, ठीक है। चलें, क्लियर है पक्का? Three two one ready go done, note कर लिया ना इसको पक्का? चलो भाई अब जरा इसमें आगे बढ़ा जाए, खत्म पे आ गए अब तो। compound microscope में ही एक चीज है कि जब ऑब्जेक्ट को बहुत ही पास रख दिया है ऑब्जेक्टिव फोकस के, तो इमेज कहां बन जाती है, इमेज कहां बन जाती है, इमेज बन रही थी सी टू के पास। गौर करो, गौर करो, यहां से यही तो मैंने बताया था कि जब जो ऑब्जेक्ट है एबी, ठीक है, जब इस ऑब्जेक्ट एबी को हम रख देंगे यहाँ पे एफ नॉट के पास, ठीक है, तो डिस्टेंस क्या हो जाएगा इसका, focal length of the objective के बराबर। तब जो करस्पॉन्डिंग इमेज बनने वाली है वो बनने वाली है सी टू के आसपास, that is image का डिस्टेंस क्या हो जाएगा, length of the compound microscope tube के बराबर, ठीक है। तो बस वही वाली कहानी थी, उसको यहाँ पे कैसे इंप्लीमेंट करा गया होगा जरा गौर करो। ऑब्जेक्ट को रख दिया था कहां पर, ऑब्जेक्टिव फोकस पे, तो वो दूरी कितनी हो जाएगी, focal length of the objective lens, उसके करस्पॉन्डिंग जो इमेज बन रही है ना, उसके करस्पॉन्डिंग जो इमेज बन रही है वो बन रही है पूरी C1 से C2 तक, ठीक है, मतलब length of the compound microscope tube, ठीक है। अब उसके बाद जो हमारे पास फॉर्मूला आ चुका था वो आप जानते थे, हमने लिखा था फॉर्मूला, मैंने तो करवाया था मीमो, वही करवाया था ना, अरे कुछ भी करो, थ्री इंटू फाइव करो, फाइव इंटू थ्री करो, एक ही बात है, ठीक है। तो अब भाई ये एम नॉट क्या आ गया था हमारे पास, V naught by U naught, और उसके बाद यहां पे क्या आ गया था, ये डी बाई एफ ई, जब था इमेज एट इंफिनिटी, ठीक है। ये है तुम्हारे पास नॉर्मल एडजस्टमेंट वाली कहानी, ठीक है। जब ऑब्जेक्ट को आप रख दोगे ना एफ नॉट के ऊपर और इमेज बनेगा पूरा length of the compound microscope tube के बराबर, तो उसे कहा जाता है नॉर्मल एडजस्टमेंट। ये है इसका normal adjustment for a compound microscope, ठीक है। अब भाई साहब इमेज कहां बन रही है, इमेज तो बन रही है लेंथ ऑफ द ट्यूब पे, ठीक है, और ऑब्जेक्ट कहां रखा हुआ था, एफ नॉट पे। बट एक प्यारी बात क्या है कि वो एफ नॉट जो है ना वो पीछे की तरफ आ रहा है, ठीक है। जो फोकल लेंथ है ना ऑब्जेक्टिव का, जो फोकल लेंथ है ऑब्जेक्टिव का, वो पीछे की तरफ आ रहा है यार, ठीक है। तो ये जो दूरियां है ना, ये वाली दूरियां, इसे कहा जाएगा focal length of the objective. But since वो पीछे की तरफ है ना, तो इसकी वजह से साइन कन्वेंशन नेगेटिव में आ जाएगा, ठीक है। तो वो जो नेगेटिव में आया ना साइन कन्वेंशन, वो जो नेगेटिव में आया साइन कन्वेंशन, ये माइनस यहाँ लिखने के बजाय यहाँ लिख दो, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं, अरे एक ही बात है यार, ठीक है। और ये तो आ जाएगा डी अपॉन एफ ही तो है ही, उसे तो कौन ही रोक रहा है, ठीक है। तो ये कैसे आया, वो ऐसे आया होगा, ठीक है, ये वाली बात समझ में आ गई। बाकी जो भी इसके अंदर रिक्वायर्ड था वो मैंने यहाँ पे लिख दिया आपके लिए बहुत ही तरीके से। तो अगर आप चाहें तो एक बार इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो मेरी राइटिंग के साथ, ठीक है। 3 2 1 रेडी गो डन, हो गया। चलो अब अगर आप चाहें कि नहीं सर आपकी राइटिंग के बिना लेना है तो ये रहा, अगर लेना हो तो ले लो। 3 2 1 रेडी गो डन, ठीक है। तो भाई साहब ये आपका जो पूरी कहानी थी वो खत्म करवा दी compound microscope की। अब अगर आपको देखना है कि रियल लाइफ पिक्चर कैसा होता है compound microscope का, तो दिखने में कुछ इस तरह का होता है रियल लाइफ compound microscope, ठीक है। चलिए, तो पहले हम कर चुके थे सिंपल microscope और उसके बाद आपको पूरा डिटेल में करवा दिया है compound microscope with every possible cases it has, ठीक है। आपका काम बस ये बनता है तरीके से नोट करते हुए चलना, रिवाइज करते हुए चलना। कुछ अगर डाउट आए तो कमेंट सेक्शन में बिल्कुल एक्टिव हो जाओ, मैं और मेरी टीम बाकायदा सारे कमेंट्स को पढ़ेगी। और अगर कुछ लगता है कि यार यहां पे परेशानी आ रही है, क्या इसको एक बार वापस से करवाया जाए किसी क्वेश्चन के तौर पे, तो वो भी हम करवा देंगे आपको, ठीक है। चलिए बस अच्छे से पढ़ते रहिए। Okay, thank you so much.